नमस्कार दोस्तों, आप लोगों का the books club में स्वागत है। मित्रों, आज हम आपके लिए साइबर अपराध से संबंधित 40 महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेके आए हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट हैं आपके यूपी एग्जाम के लिए। और सबसे बड़ी बात है, इनमें से एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा, क्योंकि लगातार जितने भी एग्जाम हो रहे हैं हमारे स्टूडेंट द्वारा बताया जा रहा है कि ये साइबर अपराध से संबंधित एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है। तो बिना इसको पढ़े मत जाइएगा, अगर इसको एक दो बार रिपीट कर लेंगे तो इसमें से एक क्वेश्चन आपको मिल जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन है कि साइ-, साइबर अपराध करने का या के कारण हो सकते हैं, क्या-क्या कारण हो सकते हैं? कुछ नया करने की धुन, दूसरा प्रतिद्वंदी के प्रक्रम को छिन्न भिन्न करना, तीसरा राज्य नागरिकों को भयाक्रांत करना या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी होगा। साइबर अपराध के अंदर ये तीनों पॉइंट्स आ जाते हैं, कुछ नया करने के धुन में साइबर अपराध, प्रतिद्वंदी के प्रक्रम को छिन्न भिन्न करना या राज्य ऑब्लिक नागरिकों को भय में डालना, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, सूचना प्रौद्योगिक अधिनियम संशोधित कब हुआ था? तो वर्ष 2008 में हुआ था। सूचना प्रौद्योगिक अधिनियम संशोधित कब किया गया था? वर्ष 2008 में किया गया था। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, साइबर अपराधी को संशोधित सूचना प्रौद्योगिक अधिनियम के अंतर्गत प्रावधानित सबसे कठिन दंड हो सकता है, तो इसका आंसर होगा आजीवन कारावास। यानी जो 2008 में साइबर अपराध से संबंधित अधिनियम को फिर से नया रूपांतरित किया गया, बदला गया, तो उसमें जो अधिकतम से अधिकतम सजा रखी गई वो आजीवन कारावास रखी गई। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, साइबर अपराध का सर्वाधिक उपयुक्त पर्याय, पर्याय मतलब उसका अर्थ क्या है? तो संगणक अपराध होता है। साइबर अपराध का मतलब क्या होता है? संगणक अपराध। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, ज्ञात साइबर अपराधों की श्रेणी में कौन शामिल नहीं है? तो जो ई चैट होता है ये साइबर अपराध की श्रेणी में शामिल, अपराध की श्रेणी में ये शामिल नहीं है। ज्ञात साइबर अपराधों की श्रेणी में कौन शामिल नहीं है? तो ई चैट जो है ज्ञात साइबर अपराधों की श्रेणी में शामिल नहीं है। क्वेश्चन अगर अच्छे लग रहे हो तो लाइक जरूर कर दीजिए, और अगर बाद में पूरा चीज़ समझ में आ जाए तो शेयर और कमेंट जरूर करिएगा। साइबर विधि से निम्नलिखित में से कौन शामिल है? साइबर विधि में निम्नलिखित में से कौन सा शामिल है? तो संगणक विधि शामिल है, अंतर्जाल विधि शामिल है और सूचना प्रौद्योगिक विधि, ये तीनों शामिल है। यानी इसका आंसर उपरोक्त सभी। साइबर विधि में निम्नलिखित में से कौन सा शामिल पूछेगा तो संगणक विधि, अंतर्जाल विधि और सूचना प्रौद्योगिक विधि, उपरोक्त सभी शामिल हैं। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, अग्रिम भुगतान धोखाधड़ी के नाम से प्रसिद्ध, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। तो नाइजीरिया 419 मोस्ट इंपॉर्टेंट की श्रेणी में है ये। अग्रिम भुगतान धोखाधड़ी के नाम से प्रसिद्ध क्या है? नाइजीरिया 419। नेक्स्ट अगला, ट्रोजन घोड़ा, स्निफिंग तथा स्पूफिंग किसके उदाहरण हैं? तो हैकिंग के हैं। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको भी आपको याद करना है, ठीक है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, साइबर अपराध के अंतर्गत निजता के उल्लंघन हेतु दिया जाने किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है? साइबर अपराध में निजता का जब उल्लंघन होता है तो ये किस अनुच्छेद के, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कई बार पूछा गया है, तो अनुच्छेद छाछठ या के अंतर्गत आता है। साइबर अपराध के अंतर्गत निजता का उल्लंघन जब होता है तो उससे संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? तो अनुच्छेद छाछठ या। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, साइबर अपील अधिकरण से संबंधित है, किससे? कैट से संबंधित है। साइबर अपील अधिकरण किससे संबंधित है? कैट से। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, इनमें से कौन सा साइबर अपराध के विभिन्न माध्यमों से भिन्न है? तो पहचान की चोरी, क्रेडिट कार्ड की धोखाधड़ी और विषाणु एवं कृमियों को निर्गत करना, उपरोक्त में कोई नहीं। इसका जो आंसर है उपरोक्त में से कोई भिन्न नहीं है। इनमें से कौन सा साइबर अपराध के विभिन्न माध्यमों से भिन्न है? तो इनमें उनमें से कोई भी भिन्न नहीं है। पहचान की चोरी, क्रेडिट कार्ड की धोखाधड़ी और विषाणु व कृमिकों का निर्गत करना। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है हमारा, उद्योग घराने से संबंधित साइबर अपराध क्या कहलाता है? मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है कॉर्पोरेट स्टॉकिंग। उद्योग घराने से संबंधित अपराध क्या कहलाता है? कॉर्पोरेट। कॉर्पोरेट मीन्स ये उद्योग होता है, तो इस संबंध इस शब्द से आप समझ सकते हैं कॉर्पोरेट स्टॉकिंग जो है उद्योग घराने के साइबर अपराध को कहते हैं। नेक्स्ट अगला, यदि कोई व्यक्ति किसी संगणक संगणक संजाल के स्वामी या उसके प्रभारी की अनुमति के बिना प्रवेश प्रवेशता का प्रयास करता है तो वह क्या करेगा? प्रभावित व्यक्ति को मुआवजे के रूप में क्षतिपूर्ति का भुगतान करने हेतु उत्तरदायी होगा। यदि किसी व्यक्ति के संगणक या के अंदर जो है उसकी बिना परमिशन के जिसका है कोई व्यक्ति प्रवेश करता है, यदि कोई नुकसान होता है तो वह प्रभावित व्यक्ति को मुआवजे के रूप में क्षतिपूर्ति भुगतान करेगा। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, अवांछित ई डैक ई ई डॉक को कहा जाता है स्पैम। अवांछित ई डॉक को क्या कहा जाता है? स्पैम कहा जाता है। देखा होगा आपके मोबाइल में कुछ ऐसे मैसेज आ जाते हैं जिनके विषय में आपको कोई जानकारी नहीं होती है, वो स्पैम का रूप ले लेते हैं। नेक्स्ट अगला, भारतीय दंड संहिता आईपीसी के अंतर्गत साइबर अभद्रता का वर्णन किसमें किया गया है? तो अनुच्छेद दो सौ बानवे से चौरानवे में। यानी साइबर अपराध के थ्रू कोई जो है अंतर अभद्रता करता है तो उससे संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? तो दो सौ बानवे से लेके चौरानवे में। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। अगला हमारा क्वेश्चन क्या है? साइबर आतंकवाद नामक अपराध की विस्तृत व्याख्या दी गई है किसमें? सीटी और आईटी अधिनियम के अनुच्छेद छाछठ ब्रैकेट में रा में।
cyber आतंकवाद नामक अपराध की विस्तृत व्याख्या किसमें दी गई है? सीटी और आईटी अधिनियम के अनुच्छेद छाछठ ब्रैकेट में रा में। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर ध्यान रखिएगा। अगला, किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति की छवि को क्षति पहुंचाने या उसकी प्रतिष्ठा को हानि पहुंचाने के उद्देश्य से की गई जालसाजी के विरुद्ध सजा की अवधि हो सकती है कितने साल? तीन वर्ष हो सकती है। इसका आंसर क्या होगा? तीन साल। किसी प्रतिष्ठित व्यक्ति की छवि को क्षति पहुंचाने या उसकी प्रतिष्ठा को हानि पहुंचाने के लिए उद्देश्य से की गई जालसाजी के विरुद्ध सजा कितने वर्ष की हो सकती है? तीन वर्ष की। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं। इनमें से कौन सी एक अभिव्यक्ति सामाजिक तांत्रिक स्थलों का उदाहरण नहीं है? तो ई बॉक्स जो है इनमें से किसी एक अभिव्यक्ति यानी सामाजिक तंत्रीय स्थली का उदाहरण नहीं है। एक्चुअली हमने चार विकल्प इसलिए नहीं रखे क्योंकि उससे आपका समय लॉस होगा, आपके पास समय है कम, इसलिए हमने वन लाइनर के रूप में रखे, लेकिन जिसमें चार ऑप्शन है वो हमने दिखा दी हैं। तो इनमें से कौन सी एक अभिव्यक्ति सामाजिक तंत्रीय स्थलों का उदाहरण नहीं है? तो ई बॉक्स जो, ई बुक्स जो है ये सामाजिक तांत्रिकी स्थलों का उदाहरण नहीं है, ई बुक्स। नेक्स्ट अगला, अंतर्जाल नयाचार पता को कहते हैं, कई बार एग्जाम में पूछा गया है तो आईपी एड्रेस कहते हैं। अंतर्जाल नयाचार पता को क्या कहते हैं? आईपी एड्रेस कहते हैं। भारतीय संगणक आपात प्रतिक्रिया दल को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? सर्ट इन। भारतीय संगणक आपात प्रतिक्रिया दल को कहा जाता है सर्ट इन। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, ये है छद्म सेवाकर्ता को क्या कहते हैं? कौन सा? प्रॉक्सी सर्वर। छद्म सेवाकर्ता को क्या कहते हैं? प्रॉक्सी सर्वर कहा जाता है। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, cyber लोक, cyber स्पेस में प्रयुक्त cyber लोक में व्यक्ति की पहचान उसके द्वारा प्रयुक्त के द्वारा की जा सकती है। इलेक्ट्रॉनिक उपकरण से, आईपी एड्रेस से, ईमेल एड्रेस एवं वेबसाइट एड्रेस, उपरोक्त सभी से की जा सकती है। जो cyber स्पेस या cyber लोक में व्यक्ति की पहचान किसके माध्यम से की जा सकती है? इलेक्ट्रॉनिक उपकरण के माध्यम से, आईपी एड्रेस के माध्यम से, ईमेल एड्रेस एवं वेबसाइट एड्रेस, उपरोक्त सभी से। नेक्स्ट अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, इनमें से cyber अपराध की श्रेणी में कौन नहीं आता है? तो हैकर जो है ये cyber अपराध की श्रेणी में नहीं आता है। ब्रेक है एक cyber विनिमय परामर्शदात्री समिति। ब्रेक, ब्रेक है एक क्या है? ये cyber विनिमय परामर्शदात्री समिति है, समिति। नेक्स्ट अगला, ट्रिपल ई के नाम से जाना जाता है। ट्रिपल ई के नाम से क्या जाना जाता है? इलेक्ट्रॉनिक साक्ष्य परीक्षक।
ट्रिपल ई के नाम से जाना जाता है इलेक्ट्रॉनिक साक्ष्य परीक्षक। नेक्स्ट अगला, इनमें से cyber पेनाल्टी की परिधि में कौन नहीं आता है? तो आंकड़ों को किसी तीसरे व्यक्ति को प्रदर्शित ना करना, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इनमें से cyber पेनाल्टी की परिधि में कौन नहीं आता है? तो आंकड़ों को किसी तीसरे व्यक्ति को प्रदर्शित ना करना। नेक्स्ट अगला देख लेते हैं, cyber अपील अधिकरण से संबंधित नियम किस नियम से जाना जाता है? तो कैट नियम 2009, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसको आप जरूर याद कर लीजिएगा। cyber अपील अधिकरण से संबंधित नियम किस नियम से जाना जाता है? कैट नियम 2009। नेक्स्ट अगला, ठगने के उद्देश्य से जालसाजी करना किस आईपीसी अधिकरण के अंतर्गत आता है? तो आईपीसी 468, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठगने के उद्देश्य से जालसाजी करना किस आईपीसी अधिकरण के अंतर्गत आता है? तो आईपीसी 468। नेक्स्ट अगला, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि आईटीयू शब्द विस्तार क्या है? तो इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन, ये आप इसको जो बहुत अच्छे तरीके से याद कर लीजिए, इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन आईटीयू शब्द का विस्तार है। नेक्स्ट अगला, अतिसूत्र कहा जाता है। अतिसूत्र का मतलब हाइपरलिंक को कहा जाता है। अतिसूत्र कहा जाता है किसे? हाइपरलिंक को। नेक्स्ट अगला, एनआईसी का हिंदी रूपांतरण, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि हिंदी एनआईसी को हिंदी में क्या कहते हैं? तंत्र सूचना केंद्र। एनआईसी का हिंदी रूपांतरण क्या होता है? तंत्र सूचना केंद्र। नेक्स्ट अगला, क्रिमिनल रॉन्ग होती है आपराधिक गलती। क्रिमिनल रॉन्ग का मतलब क्या होता है? आपराधिक गलती। cyber हैकर को कहा जाता है भंजक। cyber हैकर को क्या कहा जाता है? भंजक कहा जाता है। नेक्स्ट अगला, Computer network, network system, computer system तथा कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में से किसे संगणक प्रक्रम कहा जाता है? तो कंप्यूटर सिस्टम को जो है संगणक प्रक्रम कहा जाता है। Computer network, network system, computer system तथा कंप्यूटर टेक्नोलॉजी में कंप्यूटर सिस्टम को क्या कहा जाता है? संगणक प्रक्रम। मित्रों, अगर क्वेश्चन अच्छे लग रहे हों तो अभी तक लाइक नहीं किया तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिए और कोशिश ये करिए कि अगर चैनल को Subscribe नहीं किया तो Subscribe करिए और अपने मित्रों को शेयर जरूर करिएगा। cyber शिकारी को कहा जाता है स्टाकर। cyber शिकारी को क्या कहा जाता है? स्टाकर कहा जाता है। नेक्स्ट अगला, अपराध कारित करने की योजना छिपाना दंडनीय है। अपराध कारित करने की योजना छिपाना दंडनीय है, यह किस अनुभाग का प्रावधान है? तो अनुभाग 118 का। अपराध कारित करने की योजना छिपाना दंडनीय है, किस अनुभाग का प्रावधान है? तो अनुभाग 118 का। किस वस्तु के ऊपर अधिकार को कहा जाता है? किसी वस्तु के ऊपर अधिकार को कहा जाता है जस इन रिम, जस इन रिम। किसी वस्तु के ऊपर अधिकार को कहा जाता है जस इन रिम। नेक्स्ट अगला, व्यक्ति के विरुद्ध अधिकार को कहा जाता है व्यक्ति बंधी अधिकार। व्यक्ति के विरुद्ध अधिकार को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? व्यक्ति बंधी अधिकार। cyber कैफो को, कैफे को क्या कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है तो cyber गृह कहा जाता है। cyber कैफे को क्या कहा जाता है? cyber गृह कहा जाता है। यह हमारा लास्ट क्वेश्चन है। जब आप किसी को ईमेल भेजते हैं और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की फाइल से ऐसा करते हैं तो वह व्यक्ति उस सूचना को जिस, जिसे आप निजी मान रहे हैं क्या कर सकता है? देख सकता है। जब आप किसी को ईमेल भेजते हैं और माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की फाइल से किसी फाइल से ऐसा करते हैं तो वह व्यक्ति उस सूचना को क्या कर सकता है? देख सकता है। तो मित्रों, ये 40 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे आपके जो वर्तमान में चल रहे हैं यूपीएसआई के एग्जाम। इसमें से एक क्वेश्चन आपको जरूर मिलेगा। अगर अभी तक आपने इस Video को लाइक, शेयर, कमेंट और Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ जरूर करिए। बहुत बहुत धन्यवाद।